Hello everyone, welcome back to our channel way to learn में आज मैं अभिषेक घोष आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। ठीक है, आज देखिए हम लोग क्या करते हैं, वो time and work का कुछ बहुत ही हार्ड टफेस्ट क्वेश्चन जो है, जो भी आया हुआ एग्जाम में एसएससी और आपका सीएचएसएल और सीजीएल में, वो हम लोग आज देखेंगे। बहुत ही अच्छा तरीका होगा, आप लोग वीडियो को जरूर देखना। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन देखिए ये है, ये तो खैर इजी क्वेश्चन है, मैंने डाल दिया शुरू में। देखिए क्या है, A can complete work in m days. A जो है कोई काम को एम दिन में करता है और बी कोई काम को एन दिन में करता है, तो टोटल वर्क क्या है, इस दोनों का एलसीएम ले लेंगे तो एम इंटू एन हो जाएगा। तो ए का इफिशियंसी देखिए क्या होगा, एन हो जाएगा और बी का इफिशियंसी हो जाएगा एम। तो बोलता है कि in how many days A और बी मिलके वो काम को कितना दिन में करेंगे, तो टोटल काम है क्या, एम एन, और ये दोनों का इफिशियंसी क्या हो गया, इफिशियंसी जो है ये डिवाइड हो जाएगा, मतलब एन प्लस एम, इतने दिन लगेंगे ये काम को पूरा कंप्लीट करने में। चलिए ठीक, ये हम लोग का पहला क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन है, ये शानदार क्वेश्चन है, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बोलता है forty man can complete a work in in forty man can complete a work in forty days, मतलब जो है चालीस दिन में कोई इंसान फोर्टी मैन कंप्लीट करता है चालीस दिन, टोटल टोटल वर्क जो है वो कितना हो गया, सोलह सौ हो गया। अब देखिए क्वेश्चन में टोटल वर्क सोलह सौ है और बोला गया है दे स्टार्टेड द वर्क, वो उन्होंने काम करना चालू किया, but at the end of each ten day, दस दिन के बाद हर पांच जन छोड़ने लगा काम को। दस दिन में हर पांच जन, पांच मेन जो है वो काम आ, काम को छोड़ने लगे। ठीक है, तो पहले अगर दस दिन का बात किया जाए, फर्स्ट दस दिन में चालीस जन काम किया होगा, फिर दूसरा दस दिन में दूसरा दस दिन के बाद पांच जन छोड़ गए, तो यहाँ पे चालीस से कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव हो जाएगा। फिर हम बोलेंगे इसके आगे तीसरा दस दिन में क्या हो जाएगा, ये पैंतीस से फिर तीस हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से हम एक प्रोसेस को थोड़ा रिपीट करते हैं। फिर उसके बाद कितना होगा, पच्चीस दिन काम होगा, पच्चीस जन काम करेगा, ठीक है, फिर पाँच जन छोड़ेगा, उसके बाद फिर दस दिन में बीस दिन काम करेगा। चलिए अब देखिए टोटल काम कितना हो चुका है वो हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे हम अगर देखेंगे यहाँ पे फोर हंड्रेड वर्क हो चुका है, यहाँ पे हम लोग का थ्री फिफ्टी हो चुका है, यहाँ पे कितना हो जाएगा, तीन सौ हो चुका है, थ्री हंड्रेड। और यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे दो सौ पचास हो चुका है, टू फिफ्टी। और यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये दो सौ हो चुका है। तो टोटल कुल मिला के कितना काम हो गया, ये चार सौ और इधर हज़ार और इधर चौदह सौ, चौदह सौ और ये पचास, मतलब पंद्रह सौ काम टोटल हो चुका है, ठीक है। पंद्रह सौ काम अगर बात करेंगे तो ये हो चुका है। हमको करना है सोलह सौ काम। तो देखिए पंद्रह सौ काम हो चुका है, कितने दिनों में हो चुका है, ये हो चुका है दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, पचास दिनों में हो चुका है। बचा हम लोगों के पास कितना, सौ काम, सोलह सौ काम था और ये सौ काम बचा हुआ है। इसको कितने दिन मिलके करेंगे, देखिए इसके बाद अगर जो काम होगा, इसके बाद जो काम करने आएंगे वो कितने इंसान मिलके करेंगे, यहाँ पे बीस थे तो टेन इंटू फिफ्टीन, पंद्रह इंसान काम करने आएंगे। तो इस अभी दस दिन नहीं लगेगा, ठीक है। ये कितना लगेगा, सौ बटा पंद्रह, इतना काम लगने वाला है। तो इसको आप डिवाइड कर लो, पाँच बीस से पाँच तीन से, तो यहाँ पे अगर देखेंगे ट्वेंटी बाई थ्री आया, मतलब सिक्स टू बाई थ्री आया, six two by three days इधर लग गया ये सौ काम को करने में, और जो हम लोग का टोटल पंद्रह सौ काम था इसको करने में पचास लगा था, मतलब fifty six two by three आपका क्या हो जाएगा, ये हम लोग का डेज हो जाएगा, इतना डेज में काम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए ये हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या बोलता है, A and B together can complete a work in twelve days. देखिए ए और बी अगर काम किया करेगा तो ये बारह दिन में काम खत्म कर लेगा, ठीक है। उसके बाद A alone can complete a work in बीस दिन, अगर अकेला काम किया तो इसको बीस दिन लगेगा, ट्वेंटी डेज। तो ये इसका अगर टोटल वर्क के बारे में बात किया जाए तो साठ होगा। अब देखिए हम बात किया जाए तो ए और बी का एफिशिएंसी पाँच होगा, ए और बी का एफिशिएंसी पाँच होगा और ए का एफिशिएंसी अगर होगा तो ये तीन हो जाएगा। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं जो ए का एफिशिएंसी है, ए का एफिशिएंसी कितना है, तीन है, और बी का एफिशिएंसी दो है। लेकिन बोला ये गया है क्वेश्चन में, if B does the work only half a day daily, मतलब अगर एक दिन में दो काम करता है ये, ये, ये इसका एफिशिएंसी क्या है, एक दिन में दो करने का, दो काम करने का। लेकिन अगर ये हाफ करे, मतलब एक काम अगर करे तो काम कितना दिन में कंप्लीट होगा, टोटल साठ दिन है, ये ए अपना फुल एफिशिएंसी दे रहा है लेकिन बी अपना हाफ एफिशिएंसी दे रहा है, तो टोटल एफिशिएंसी कितना हुआ, चार हो गया, मतलब ये पंद्रह दिन लगेगा, फिफ्टीन डेज में क्या होगा, काम कंप्लीट हो जाएगा। चलिए इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में, ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। A can do do a piece of work in eight days मतलब ए कोई काम को आठ दिन में करता है और बी उस काम को तीन दिन में क्या करता है? तोड़ता है डिस्ट्रॉय करता है। मतलब ट्वेंटी फोर अगर वर्क है ए का एफिशिएंसी थ्री थ्री होगा और बी का एफिशिएंसी माइनस एट होगा, क्योंकि ये काम डिस्ट्रॉय कर रहा है। ये कंस्ट्रक्ट कर रहा है तो ये डिस्ट्रॉय कर रहा है, इसीलिए इसका नेगेटिव इफिशियंसी होगा माइनस एट होगा, ठीक है? अच्छा इसके बाद अगर हम बोलेंगे, इसके बाद अगर हम बोलेंगे तो देखिए हाँ ए कितना दिन काम कर रहा है? ए काम कर रहा है आपका, ए छः दिन काम कर रहा है मतलब सिक्स इंटू थ्री की एफिशिएंसी एफिशिएंसी से बात करेंगे तो एटीन वर्क कंप्लीट कर लिया है। तो देखिए माइनस एटीन अगर करेंगे तो यहाँ पे कितना बचेगा? यहाँ पे हम लोग का बच जाएगा छः सिक्स सिक्स काम वर्क बच जाएगा। अब बी को अगर हम दो दिन काम करा दें, देखिए क्या हो जाएगा। बी को अगर दो दिन काम करा दें तो माइनस एट इंटू टू ये कितना हो जाएगा? सिक्सटीन हो जाएगा। ये माइनस सिक्सटीन मतलब इतना काम वो एक्स्ट्रा बढ़ा देगा, क्योंकि ये तोड़ रहा है ना, इतना बढ़ा देगा। और छः काम बचा हुआ है तो टोटल काम हुआ कितना? टोटल काम हुआ twenty two, total work twenty two. अब बोलता है अगर ए अलोन काम करे, अकेले अगर काम करे तो कितना दिन में लगेगा काम कंप्लीट करने में? तो ट्वेंटी टू वर्क बचा हुआ है और इसको हम थ्री से डिवाइड कर लेंगे तो कितना आएगा? सेवन वन बाई थ्री। ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है? ये टू नंबर, ये इसका राइट आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं, आगे देखते हैं। ये रहा, ये क्वेश्चन हम लोग का। बोलता है A can do a piece of work, एक A and B together can do a piece of work in twelve days, मतलब ए और बी दोनों मिलके बारह दिन में कोई काम को ख़त्म करता है, और बी और सी मिलके कितना दिन में करता है? सोलह दिन में। तो टोटल वर्क इससे निकाल लेंगे हम फोर्टी एट, इसका एलसीएम हो जाएगा, तो इसका फोर और इसका थ्री। ये रहा हम लोग का इफिशियंसी, ये हम लोग का इफिशियंसी का बात हो गया। अब देखिए आफ्टर, यहाँ पे क्या बोलता है, after A has been working for five days, यहाँ पे हम एक लाइन ग्राफ बना लेते हैं, यहाँ पे हम डिवाइड कर लेते हैं। ए पाँच दिन काम करता है, बी कितना दिन काम करता है? सात दिन, और सी रिमेनिंग काम को तेरह दिन में कंप्लीट कर लेता है। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन को कंप्लीट करने के लिए हमको चाहिए तो इफिशियंसी ए बी और सी, ठीक है ना, ए बी और सी का इफिशियंसी चाहिए। <coughs> तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा चेंज करेंगे और हम ए और बी को एक साथ पाँच दिन काम करा लेंगे। ए और बी को अगर पाँच दिन एक साथ काम कराए तो देखिए यहाँ पे ये सात दिन लिया है, मतलब इसको तोड़िए फाइव प्लस टू, इसको हम तोड़ दिए फाइव प्लस टू में, और यहाँ पे हम तोड़ देते हैं इसको टू प्लस इलेवन में, ठीक है। मतलब सी को और बी को हमको दो दिन एक साथ काम कराना है, तो बच गया सी, ग्यारह दिन अकेले काम करेगा। देखिए यहाँ पे सी तेरह दिन ले रहा था, इधर दो और इधर ग्यारह, तेरह दिन हो रहा है। और बी और बी का बात करेंगे तो ये भी टू और फाइव, ये भी सेवन डेज हो रहा है। मतलब हम लोग ने एक साथ काम करा लिया ए बी को और फिर बाद में बी सी को। अब देखिए अगर ए और बी एक साथ काम करें तो five A working for five days, ठीक। ये हम लोग का कितना दिन काम कर रहा है, पाँच दिन। अच्छा, ए और बी का इफिशियंसी चेक कीजिए, अब इफिशियंसी कितना है, चार है, तो इंटू हम फोर कर लेंगे, कितना आ जाएगा, ट्वेंटी वर्क हो जाएगा। अब यहाँ पे बी और सी का कितना है, थ्री है, तो इंटू थ्री कर लीजिए, यहाँ पे सिक्स हो जाएगा। मतलब इसको अगर देखेंगे हम तो ट्वेंटी सिक्स वर्क कंप्लीट हो चुका है, बचा कितना फोर्टी एट, मतलब इसको ट्वेंटी सिक्स से माइनस कर देंगे तो ट्वेंटी टू वर्क बचा हुआ है। अब जो बचा हुआ है वो सी करेगा ग्यारह दिन में, तो सी का इफिशियंसी क्या आएगा, सी का इफिशियंसी टू आ जाएगा, ट्वेंटी टू बाई इलेवन, ये आ जाएगा टू, इफिशियंसी ऑफ सी। अब देखिए सी का अगर इफिशियंसी टू है तो बी का कितना होगा, वन होगा। यहाँ पे बी का वन होगा तो ए का कितना होगा, इसीलिए हम इजीली निकाल सकते हैं, सबका इफिशियंसी निकाल सकते हैं। लेकिन हमको सबका नहीं पूछा है, बी एक दिन में अगर वो काम करे, अकेले वो काम करे तो काम को कितना दिन में फिनिश करेगा। टोटल वर्क है फोर्टी एट, इफिशियंसी वन, तो forty eight by one, answer is forty five, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं, प्रोसेस लंबा नहीं है, प्रोसेस अच्छा है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। Sixteen women take twelve days to complete a work which can be completed by twelve men in eight days, ठीक है। सिक्सटीन वुमेन है, ये बारह दिन को, बारह दिन जित काम करके जितना काम करेंगे कंप्लीट करेंगे उतना ही वर्क कितना करेंगे, ट्वेल्व मेन करेंगे, कितने दिन में, आठ डेज में। तो इससे देखिए मेन और वुमेन का एफिशिएंसी आ जाएगा। अगर हम वुमेन और मेन का एफिशिएंसी का बात करें, यहाँ से काट कूट के क्या आ जाएगा, ये वन बाई टू आ जाएगा, ये हमारा वन बाई टू आ गया, ठीक है। अब बोलता है sixteen man started the work, क्या किया ना, सिक्सटीन मैन ने वर्क करना चालू किया, एंड आफ्टर थ्री डेज, तीन दिन, मतलब ये तीन दिन काम किया है, है ना, तीन दिन काम किया। इसके बाद क्या हुआ, दस जन छोड़ दिए, दस जन छोड़ दिए मतलब बचे कितना, छः, छः दिन, छः मैन, सिक्स मैन, और कितना है, four women join them, four women join them, दस छोड़ के गए और चार वुमेन ज्वाइन कर लिए, ये वुमेन होगा, ठीक है। और इन्होंने मिलके रिमेनिंग वर्क को कितना दिन में कंप्लीट किया, ये देखिए, ये तो वर्क हुआ मेन का, रिमेनिंग जो बचा हुआ काम इसको मान लेते हैं हम एक्स दिन में कंप्लीट होगा। अब हम हमारे पास इफिशियंसी रेशियो है, तो देखिए ये जो चीज़ है ये जो इसका जो बात हो रहा है, ये हम लोग का क्या है, आप इसको ले लो, ज़्यादा इजी होगा, ठीक है, इसको ले लो, ज़्यादा इजी होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वोमेन का एफिशिएंसी वन है, तो हम क्या करते हैं ना, टोटल work कितना लेते हैं, देखिए वोमेन का एफिशिएंसी अगर वन पुट करेंगे तो सिक्सटीन इंटू ट्वेल्व आ जाएगा, ये हम लोग का हो जाएगा टोटल work, ये हो गया हम लोग का टोटल work. तो इससे अगर देखिए मेन काम यहाँ पे three into sixteen into two कर लेते हैं, प्लस मेन का एफिशिएंसी पुट कर लेते हैं टू प्लस फोर कितना है वोमेन इंटू वन, और इधर ये एक्स हो गया, मतलब सिक्सटीन इंटू टू। अब हम क्या करते हैं, सिक्सटीन इंटू ट्वेल्व है, ठीक है। चलिए कट कुट रहा है कुछ, अच्छा यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे फोर है ना, ठीक है, चलिए काटने की जरूरत नहीं है, फोर्टी एट इंटू टू कर लेते हैं, नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, प्लस यहाँ पे ट्वेल्व प्लस कितना हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, ट्वेल्व फोर सिक्सटीन हो जाएगा। अच्छा कट रहा था, इजीली कट रहा था ये देखिए, three into sixteen into two plus यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये सिक्सटीन हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, और ये सिक्सटीन इंटू ट्वेल्व, ये काट लेते हैं, सोलह सोलह और इधर भी सोलह, इधर छः बचा और इधर एक्स इक्वल टू ट्वेल्व, मतलब एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा सिक्स। रिमेनिंग work जो होगा वो सिक्स दिन में, सिक्स डेज में कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रहा क्वेश्चन राम और हरि, ये एक अनोखा क्वेश्चन है। Ram and Hari can cut twelve K G nut in two days, मतलब बारह के जी नट को दो दिन में काट रहे हैं वो लोग, राम प्लस हरि। तो देखिए बारह काम है, दो दिन में कर रहे हैं, तो इसका एफिशिएंसी कितना हो गया, राम और हरि का छः आ गया। After five days Hari left the work, मतलब पाँच दिन राम ने काम किया, उसके बाद राम ने छोड़ा work, हरि ने, अच्छा अच्छा, राम प्लस हरि एक साथ काम किया दोनों में, उसके बाद आठ दिन और राम लेता है और काम कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो देखिए टोटल work है कितना यहाँ पे, if total of 58 KG nut were to be cut, मतलब 58 केजी नट काटना है, ठीक है। The time taken by Hari to cut 10 KG of nut, अगर 58 ही दोनों मिलके कर रहे हैं, मतलब ये हरि और राम मिलके, फिर हरि छोड़ देता है, फिर राम ज्वाइन करता है, कितना केजी काट रहा है, 58 काट रहा है। ये पूरा प्रोसेस में, ये पूरा प्रोसेस में कितना जन काट रहा है, 58 केजी नट काट रहा है। तो देखिए ये इफिशियंसी है और ये नंबर ऑफ डेज है, तो ये टोटल work कितना हुआ, एट इंटू राम, ये टोटल work कितना हुआ। तो यहाँ से हम राम का इफिशियंसी निकाल लेते हैं। देखिए राम और हरी का कितना है? सिक्स, मतलब यहाँ पे थर्टी हो जाएगा और यहाँ पे एट आर हो जाएगा इक्वल टू फिफ्टी एट, मतलब एट आर इक्वल टू कितना हो जाएगा? ट्वेंटी एट। आर का वैल्यू कितना हो जाएगा? ट्वेंटी एट बाई एट। इसको काट लीजिए, फोर से सेवन और फोर से टू, मतलब थ्री पॉइंट फाइव क्या हो गया, ये हो गया हम लोग का राम का एफिशिएंसी आ गया। तो हरी का एफिशिएंसी देखिए six minus three point five करेंगे तो क्या आ जाएगा? टू पॉइंट फाइव, ये हरी का एफिशिएंसी आ गया। अब हरी दस के जी नट कितना दिन में काटेगा, ये दस है, टोटल work है और एफिशिएंसी टू पॉइंट फाइव। देखिए पॉइंट उठाइए, इसको काटिए, ये चार हो जाएगा, मतलब फोर डेज में जो है वो क्या करने वाला है, दस के जी नट काट लेने वाला है, ठीक है। ये हम लोग का आंसर आ गया, बहुत ही सुनहरा सा आंसर। चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। देखिए ये हम लोग का क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है। क्या बोलता है, three men and five women can do a piece of work in fourteen days while five men can do a work in fourteen days, ठीक है। Three men plus five women है, फोर्टीन डेज में कोई काम को कर लेते हैं, मतलब टोटल work इतना हो गया है, three men plus five women into fourteen, ये क्या हो गया टोटल work. अब देखिए उतना ही काम फाइव मेन कितना दिन में करते हैं, फोर्टीन डेज में, तो यहाँ से हम मेन और इफिशियंसी का रेशियो निकाल लेंगे। देखिए वोमेन बाई मेन का इफिशियंसी कितना आ जाएगा, इधर इधर दो बटा पाँच, टू बाई फाइव, ये हो गया हम लोग का वोमेन और मेन का रेशियो। अब बोलता है फाइव मेन और five women complete the same work, complete the work in कितना डेज, मतलब टोटल work है कितना हम लोग के पास। ये देखिए टोटल work एक्चुअली इसको भी आप मान सकते हो या फिर आप इसको भी मान सकते हो, ये भी टोटल work ही है, ठीक है। तो हम इसको मान लेते हैं, इजी होगा, किसी को भी मान सकते हो। Five into five into fourteen, five क्यों लिखे, क्योंकि ये जो मेन का इफिशियंसी देखिए क्या कितना निकला, फाइव निकला, तो हम ये हम लोग का हो गया। इसके बाद ये पाँच मैन work करने वाले हैं, ये पाँच मैन मतलब five man plus five women. तो अगर हम बोलेंगे मेन और वोमेन का इफिशियंसी देखिए कितना है, five into five into fourteen, और इधर फाइव कॉमन लेंगे और दोनों को जोड़ देंगे, मेन और वोमेन का एफिशिएंसी कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। इससे इसको काटेंगे, इससे इसको काटेंगे, मतलब ये दस डेज जो है, टेन डेज जो है, ये हम लोग का क्या हो गया, आंसर हो गया। Three number question is our correct answer, three number option is our correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आ गया, एक अच्छा क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन को मैंने थंबनेल में डाला है। देखिए ये अच्छा क्वेश्चन है, क्या बोलता है, group of worker can complete a piece of work fifty days. मतलब मान लीजिए हम लोग के पास कितना है, कोई ग्रुप ऑफ work work है जिसको फिफ्टी डेज में किया जा रहा है, फिफ्टी डेज में कुछ ग्रुप, एक ग्रुप है जिसको फिफ्टी डेज मिलके कर, कर, करते हैं, ठीक है, ग्रुप ऑफ वर्कर है, मानते हैं मेरा पास वन मैन है जो एक दिन में वन डेज में वन यूनिट काम करते हैं। मतलब ये देखिए नंबर ऑफ डेज हुआ, ये डे हुआ, ये हम लोग का इफिशियंसी हो गया, ठीक है। मतलब एक मैन का अगर बात करेंगे, वन मैन वन डेज में कितना वर्क कर लेता है, वन वर्क कर लेता है। मतलब चलिए देखिए, इसके बाद बोलता है on the first day, question पढ़ते हैं, on the first day one person work, मतलब पहला दिन में एक आदमी काम किया एक इफिशियंसी के पास साथ, तो वन यूनिट काम हो गया। इसके बाद दूसरा दिन में क्या हो गया ना, सेकेंड डेज में क्या होगा, अनदर पर्सन ज्वाइनिंग, मतलब और एक पर्सन ज्वाइन हुआ, मतलब एक तो काम कर ही रहा था, दूसरा भी ज्वाइन कर लिया, वन इफिशियंसी के साथ, साथ काम करेगा तो ये हो जाएगा टू यूनिट, ठीक है। दूसरा आदमी भी ज्वाइन किया, दोनों का इफिशियंसी वन है तो वन प्लस वन ये टू हो गया, ठीक है। और वो एक दिन में एक इफिशियंसी के साथ काम किया, मतलब टू हो गया। तीसरा दिन थर्ड डे में क्या हो गया, देखिए तीन इंसान आए और एक इफिशियंसी के साथ काम किए तीनों, तो क्या काम किए, थ्री यूनिट काम कर लिए। तो इस तरह ये प्रोसेस चलता रहेगा। तो देखिए पहला दिन में एक काम हुआ, दूसरा दिन में दो, तीसरा दिन में थ्री, डॉट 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 ये चलता रहेगा। काम टोटल कितना करना है, फिफ्टी डेज। काम हम लोग का पास कितना है, fifty days with efficiency one, मतलब फिफ्टी वर्क है हम लोग के पास, काम कितना है, फिफ्टी है। अब देखिए ये क्या हो गया ना हम लोग का, ये जो है ये हम लोग का हो गया आपका एक एपी सीरीज, मतलब सबका सम पचास आ रहा है, तो हम फॉर्मूला लगा देते हैं N, N plus one by two is equal to fifty. अच्छा ये फॉर्मूला नहीं, देखिए यहाँ पे ऐसे लगाएंगे हम, ये एन बाई टू कर लेंगे और ये one plus N minus one और कॉमन डिफरेंस वन है, तो यहाँ पे N square by two is equal to इसका वैल्यू कितना है, फिफ्टी है। तो देखिए एन का वैल्यू कितना हो जाएगा, ये टेन हो जाएगा। टेन डेज में क्या हो जाएगा, <coughs> काम कंप्लीट हो जाएगा। ये प्रोसेस अगर कंप्लीट चलता रहे, मतलब एक इंसान आए, हर, हर दिन एक नया नया इंसान आते रहे, तो क्या होगा, इस तरह से काम कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए ये रहा हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या कह रहा है ये, A can do a, A can, A can do one and half as work, ठीक है। देखिए ए कितना काम कर रहा है, हम ये जानते हैं एम डी एच, ये चाट मसाला वाला formula M D H by W, मतलब M one D one H one by W one equal to M two D two H two, M D H, M D H, ये चाट मसाला वाला फॉर्मूला है, ठीक है। तो इसको याद रखना है।
तो हम बोल सकते हैं ए कोई काम को कर रहा है, कितना कर रहा है, ये one one by two into कितना दिन में, एक दिन में। As B can do a work in one day, मतलब एक work को बी, एक work को बी एक दिन में एक work, एक work कर लेता है, मतलब एक काम को एक दिन में बी करता है, उतना ही ए एक दिन में one one by three two करता है। तो ए बाई बी का अगर हम रेशियो निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, ये थ्री बाई टू हो जाएगा। अब बोलता है B alone can do a piece of work in eighteen days. देखिए बी कितना करता है, एटीन डेज में करता है, मतलब टोटल work कितना हो जाएगा, एटीन इंटू टू हो जाएगा ये total work. They together can finish the work in how many days, divided by हम फाइव कर लेंगे, ठीक है, ये थर्टी सिक्स बाई फाइव हो गया, मतलब सेवन वन बाई फाइव ये हो जाएगा। नंबर ऑफ डेज अगर दोनों एक साथ काम करें तो दोनों का एफिशिएंसी कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। और ये thirty six by five means seven one by five कहाँ गया, ये हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या बोलता है, A B and C are employed to do a piece of work. अच्छा, ए बी और सी तीन काम को करते हैं, एक कोई काम को करते हैं तो उसको कितना मिलता है, five to nine zero rupees इतना मिलता है, इतना रुपये, इतना रुपीज़ इसको मिलता है, ठीक है, <coughs> इतना अमाउंट मिलता है। अब A and B together are suppose to do, मतलब ए और बी एक साथ मिलके कितना काम करते हैं, नाइनटीन बाई ट्वेंटी थ्री काम करते हैं। इसी तरह से बी और सी मिलके कितना काम करते हैं, एट बाई ट्वेंटी थ्री। देखिए अगर इसका आंसर हम डायरेक्टली हिट एंड ट्रायल बना सकते हैं तो देखिए किस तरह से ये तो यहाँ पे हम देख रहे हैं ट्वेंटी वन, ट्वेंटी थ्री, ये ट्वेंटी थ्री क्या है, मतलब ये टोटल work है। टोटल work को आप डिवाइड कर लो इसके साथ, ट्वेंटी थ्री के साथ अगर इसको डिवाइड करेंगे हम तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री ये हम लोग का आ जाएगा टू और नाइन, मतलब टू नाइन्टी आ रहा है। अब यहाँ पे देख लो टू नाइन्टी किसका, टू नाइन्टी जो है किसका मल्टीपल है, चेक कर लो, ये आ जाएगा टू, ये शायद I think this one is two ninety का मल्टीपल है। तो इस तरह से हम डायरेक्टली भी बना सकते हैं। तो ठीक है, चलिए जेन्युइन प्रोसेस देखते हैं। Then A should be paid. देखिए अगर बी इतना काम कर रहा है तो ए कितना काम कर रहा होगा, देखिए बी प्लस सी मिलके अगर इतना काम कर रहा होगा तो ए कितना काम कर रहा होगा, one minus total work one है, तो अगर इससे हम माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा यहाँ पे, तीन और पाँच, फिफ्टीन बाई ट्वेंटी थ्री बचेगा। मतलब पंद्रह काम ए करता है ट्वेंटी थ्री में से। अब टोटल शेयर में से, से में डिवाइड होगा ये, देखिए फाइव टू नाइन जीरो, मतलब फाइव टू नाइन जीरो, यहाँ से काट लीजिए, टू नाइन्टी होगा। अब फिफ्टीन इंटू टू नाइन्टी कर लीजिए, कितना होगा तीन सौ, और इधर वन फोर्टी फाइव मतलब तीन सौ और इधर वन थर्टी फाइव ना, गलत हो गया कुछ। हम्म अच्छा करते हैं फिफ्टीन, मतलब ये तीन सौ हुआ और nine five forty five five one four one thirty one forty five मतलब फोर फोर थ्री फाइव जीरो आ रहा है। अच्छा यहाँ पे काटने में गलत हुआ, टू जो है फोर्टी सिक्स करेंगे तो सिक्सटी नाइन होगा, और ये अच्छा यहाँ पे गलत हो गया ट्वेंटी थ्री होगा, ठीक है, ये ट्वेंटी थ्री का, हाँ ट्वेंटी थ्री का भी ये मल्टीपल बन रहा है, ठीक। चलिए अब पंद्रह और फिफ्टीन और ट्वेंटी थ्री अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री फोर्टी फाइव जीरो, ठीक है। देखिए थ्री हंड्रेड और सिक्सटी फोर्टी फाइव, थ्री हंड्रेड और फोर्टी फाइव, थ्री फोर्टी फाइव हो जाएगा, ये हम लोग का आंसर हो जाएगा, ये हम लोग का आंसर आ गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी अच्छा क्वेश्चन था। देखिए ये हम लोग का क्वेश्चन है, क्या बोलता है, four man and six women can complete work in eight days, मतलब फोर मैन और सिक्स वुमेन कोई काम को आठ दिन में करते हैं। अच्छा two man plus nine women same work को ये भी आठ दिन ही लेते हैं, तो देखिए आठ आठ कैंसिल हो जाएगा और मेन और वुमेन का हम एफिशिएंसी रेशियो निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू हो जाएगा, ठीक है। <coughs> ये थ्री बाई टू हुआ। Number of days in which eighteen women complete the work, देखिए अठारह, एटीन वुमेन कितना दिन में काम करेंगे। अच्छा टोटल वर्क कितना हो जाएगा, टोटल वर्क अगर बात करेंगे, अच्छा ठीक है, टोटल वर्क यहाँ से निकालना पड़ेगा हम लोग को, है ना। ये कितना हो जाएगा, मेन और थ्री, ये ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व और यहाँ पे एट, और कितना वुमेन है, एटीन वुमेन विथ इफिशियंसी टू, दो का इफिशियंसी से काम करेंगे। तो देखिए इसको काट लीजिए, चार से ये नौ से, फिर यहाँ पे चौबीस होगा, ये ट्वेंटी फोर होगा, है ना, ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, थ्री थ्री नाइन होगा, थ्री एट जो, फिर ये गलत हो गया, एटीन इंटू टू, ये ट्वेल्व से कटेगा थ्री, ठीक है, सही तो था, सिक्सटीन बाई थ्री आया था, मतलब फाइव वन बाई थ्री हो जाएगा। ठीक है, ये सही था एकदम, कोई गलत नहीं था। चलिए ये क्या हो गया, फाइव वन बाई थ्री, मतलब दो नंबर हम लोग का करेक्ट आंसर होगा। आगे देखते हैं, ये रहा हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या बोल रहा है, A B C contract work to rupees forty, मतलब तीनों मिल के काम को ठेका लिए हैं और इन्हें इसके लिए फोर फोर जीरो इतना रुपीज़ मिलता है। ठीक है, ए और बी कोई काम, ए और बी कितना काम करते हैं इसमें से, ये नाइन बाई इलेवन काम करते हैं, तो सी कितना करेगा, दो बटा ग्यारह करेगा। ठीक है, अब ये फोर फोर्टी को बांटना है दो बटा ग्यारह में, मतलब इसको फोर फोर्टी से डिवाइड कर लो आप, चालीस हो जाएगा, मतलब एटी रुपीज़ किसको मिलेगा, सी को मिलेगा। यही पूछा गया था, share of C, share of C कितना होगा, नाइन्टी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। ठीक, ये हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है, P does half and work, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। P does half as work as Q in one by three of time. देखिए पी कितना करता है, ये P one by one by three of time, अच्छा half of work one by three of time, और उसी काम को क्यू करता है एक दिन में और एक वर्क कम कर, एक वर्क करता है, मतलब पी बाई क्यू का यहाँ से रेशियो निकल जाएगा हम लोग का टू बाई थ्री। ठीक है, ये हम लोग का हो जाएगा three by two, three by two. देखिए ये two P by three equal to Q होगा, तो Q equal to P by Q equal to three by two हो जाएगा। अच्छा, if together they take fifteen days to complete the work, कितना दिन लगाते हैं टोटल, अच्छा टोटल का ये दोनों का एफिशिएंसी कितना होगा, पाँच, पाँच एफिशिएंसी होगा। पंद्रह दिन लगाते हैं, पाँच दिन लेते हैं, टोटल वर्क कितना आ गया, ये हम लोग का टोटल वर्क हो गया। अब बोलता है in how many days P take to do it alone, P को अकेले करने में कितना दिन लगेगा, डिवाइड बाय थ्री कर लीजिए क्योंकि इसका एफिशिएंसी थ्री है, पी का एफिशिएंसी अगर थ्री है इसको ये कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव, ये हम लोग का ट्वेंटी फाइव हम लोग का करेक्ट आंसर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए ये रहा हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा ये भी सेम टाइप का है, S does half as much work, half work करता है कितना दिन में, वन बाई सेवन टाइम में, उतना ही टाइम उतना ही काम टी एक दिन में एक काम करता है। तो यहाँ से आप निकाल लो एस एस बाई टी, कितना आ जाएगा? ये सेवन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। इफ़ टुगेदर दे टेक, अच्छा दोनों का एफिशिएंसी नाइन है और ट्वेंटी वन डेज दोनों मिलके करते हैं ये वर्क, मतलब ये हम लोग का टोटल वर्क आया। तो क्या करना है, एस को करना है, अकेले करना है। S take to complete the work alone, S को अकेले कराना मतलब सेवन से डिवाइड दे देंगे, ये थ्री हो जाएगा, तो होगा ट्वेंटी सेवन डेज। क्या होगा इसका आंसर होगा ट्वेंटी सेवन डेज, ये हम लोग का करेक्ट आंसर है, ठीक है। इतना ही बस, बहुत ही ईजी मेथड है और बहुत ही अच्छा मेथड है, ठीक है। इस तरह से हम लोग इस क्वेश्चन को अंजाम देंगे, ठीक। ये हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, बहुत ही बड़ा लग रहा है, हाँ बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये। देखिए, two worker A and B are engage to do a piece of work. A और बी को कोई काम में एंगेज कर दिया गया है और वो उस काम को करते हैं। अच्छा, A alone would take eight hour more to complete the work than when together work. मतलब ए कितना दिन लेता है, आठ दिन एक्स्ट्रा लेता है, और ये इसको हम एक्स मान लेते हैं, ठीक है। मतलब दोनों मिलके जितना टाइम ले रहे हैं उससे आठ दिन ज़्यादा लेता है, और बी कितना लेता है, if B work alone would take four one by two, मतलब ये नाइन बाई टू एक्स्ट्रा लेता है क्या, जब दोनों एक साथ करता है, more hour one more than when together work together, मतलब जब दोनों एक साथ काम करते हैं उससे वो नाइन बाई टू एक्स्ट्रा लेते हैं। तो इस केस में क्या हो जाएगा, ये डायरेक्ट फॉर्मूला है T is equal to root under, मतलब x is equal to, हाँ T is equal to root under T one और टी टू। देखिए इसको हम टी वन मानेंगे और इसको हम टी टू मानेंगे, जो एक्स्ट्रा दिन जो लिया गया है उसको हम टी वन और टी टू मान लेंगे, मतलब eight into nine by two हो जाएगा, और इसको हम क्या कर लेंगे, काट लेंगे तो सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो ये हम लोग का सिक्स आवर, ये हम लोग का आंसर हो गया। तो इस तरह से हम लोग आज सिक्सटीन ज़बरदस्त क्वेश्चन time and work का किए। इस तरह से हम लोग ज्योमेट्री का भी कुछ क्वेश्चन करेंगे, है ना, इसके आगे। तो आज का सेशन हम लोग यहीं पे करते हैं कंप्लीट। अगर कुछ डाउट हुआ और अगर चाहते हैं कि आप लोग मैं इस तरह से सेशन, इस तरह का सेशन कुछ टफ क्वेश्चन का, टफ क्वेश्चन, टफेस्ट क्वेश्चन का सेशन ले करके आऊँ SSC CGL का, तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। तो ये सेशन हम लोग चलाते रहेंगे और कुछ टफेस्ट क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में आए हैं वो हम लोग करते रहेंगे। तो आज के लिए thank you, good bye and take care everyone.